हेलो फ्रेंड्स, मैं तारा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज ये छोटा सा दो कलर में डिज़ाइन लेके आई हूँ। बच्चों के स्वेटर में डाल सकते हैं आप, बड़ों के में, और लेडीज़ cardigan sweater बना रहे हो। बहुत ही आसान डिज़ाइन है, तो बिगनर भी आराम से बना सकते हैं। सिर्फ छः लाइनों का डिज़ाइन है, बार बार छः लाइनें रिपीट करेंगे तो आप इस डिज़ाइन को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें जो फंदों का प्लस प्लस करना पड़ेगा वो हमें दो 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 करके और लास्ट में एक फंदा आना चाहिए। तो यहाँ मैंने थर्टी वन लिए हुए हैं। थर्टी वन फंदों में मैं आपको ये डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। बहुत ही आसान डिज़ाइन है और आप ज़्यादातर इसको बच्चों के स्वेटर में, कैप में और बड़ों के में डाल सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले हमने क्या करना है, बॉर्डर के बाद जो भी आप बॉर्डर बना रहे हो सबसे पहली सिलाई उसके बाद सीधी तरफ से आएगी। जो भी आपने बॉर्डर में कलर लगाया होगा उसका अलग कलर लीजिए। जैसे मैंने वाइट कलर लिया हुआ है, तो आपने क्या करना, देखिए वाइट कलर लगाना है आपने। बॉर्डर में जो कलर है उससे अलग आपने कलर लगा के सबसे पहला एक फंदा सीधा बनाना है। सीधा बनाने के बाद देखिए अगला फंदा भी हम एक सीधा बनाएंगे और यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू होगा। अब धागा आगे करके ये फंदा हम स्लिप करेंगे, लेकिन धागा हमारा अपनी तरफ होगा और फिर स्लिप करने के बाद ये धागा हमारा पीछे और ये फंदा हमारा सीधा। ध्यान से देख लीजिए। फिर आपने धागा अपनी तरफ करके ये फंदा स्लिप और ये धागा पीछे करके ये फंदा सीधा, और ये फिर धागा आगे करेंगे, ये फंदा स्लिप करेंगे, ऐसे उतारेंगे और इसको पीछे करके धागे को ये फंदा सीधा बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमने ये पूरी रो करते जाना है। तो अब मैं क्या करूँगी, धागा अपनी तरफ करके ये फंदा स्लिप, धागा पीछे करके ये फंदा सीधा, फिर आगे करके ये फंदा स्लिप। तो पूरी रो में हमने ऐसे ही करते जाना है। ये देखिए इस तरह से आपके ये यहाँ पे वाइट वाइट कलर के आते रहेंगे, क्योंकि हम जो धागा आगे लाएंगे उसमें उतारेंगे तो इसको पीछे लेके जाएंगे तो यहाँ पे ये नोट्स ही बन जाएगी। ये फर्स्ट रो है हमारी डिज़ाइन की। लास्ट में भी स्लिप करके और धागा पीछे करके अब हम दो फंदे यहाँ पे सीधे बना लेंगे, क्योंकि लास्ट वाला सीधा हम इसी कलर से बना लेंगे। तो स्टार्टिंग में भी हमारे दो फंदे वाइट आए और इसमें भी वाइट आए, लेकिन हमारा ये फंदा छोड़ के हम इस डिज़ाइन को ऐसे ऐसे कैलकुलेट करते जाएंगे तो लास्ट तक दो दो आएंगे और ये फंदा एक हमारा एक्स्ट्रा है। तो दो दो का प्लस इसीलिए आएगा और एक फंदा एक्स्ट्रा ताकि ये डिज़ाइन सेट हो सके। अब देखिए उल्टी साइड हमारी दूसरी सिलाई है, तो दूसरी सिलाई में पहला फंदा उतार लेंगे, चाहे आप बुन लीजिए उल्टा, धागा पीछे कीजिए, ये फंदा हमने सीधा बनाना है। ये सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ करके ये फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करके ये फंदा वाइट कलर का बनाएंगे सीधा, ये स्लिप और पीछे करके ये सीधा फंदा बनाएँगे, ये अपनी आप करके और ये स्लिप करेंगे। बस आपको इसमें ये करना है कि आपका धागा यहाँ पर अपनी तरफ़ ला के इसको स्लिप करेंगे और फिर पीछे करके इसको सीधा बना लेंगे, जो हमारा वाइट कलर का। तो पूरी रो आपने इसी तरीके से करते जाना है। लास्ट में भी इसको स्लिप कर लेंगे, एक सफ़ेद फंदे को उल्टा सीधा बुन लेंगे, सॉरी, और इसको लास्ट वाले को उल्टा बुन लेंगे, क्योंकि ये हमारा एज ए स्टिच वाला जो साइड में फंदा होता हुआ है। अब देखिए दो सिलाइयाँ हमारी डिज़ाइन की इस तरह से बन के तैयार हो गई। ये देखिए दो सिलाइयाँ हो गई। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा बॉर्डर में कलर है, अब इस जो वाइट कलर का है वो तो काम हो गया। अब बॉर्डर का हमारा जो कलर है उससे हम ये पूरी रो सीधी सीधी बनाते जाएँगे, मतलब पूरा सीधा सीधा जो भी आपको इसमें फंदे दिख रहे हैं वाइट कलर के, वो भी इसी कलर से बनेंगे और सारा पूरी सिलाई आपकी सीधी सीधी जाएगी। ये हमारी तीसरी सिलाई है डिज़ाइन की। तो मैं पूरी सिलाई सीधी सीधी बना लेती हूँ। लास्ट में भी हम सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लेंगे। अब हमारी उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनेगी। उल्टी में भी हमने कुछ नहीं करना। तो हमारी ये चौथी सिलाई है, इसको भी हम उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए चौथी सिलाई भी हमारी उल्टी उल्टी बन के कंप्लीट होगी। अब देखिए हमने पांचवी सिलाई में क्या करना है, पांचवी भी सीधी तरफ से सीधी और उल्टी तरफ से छठी सिलाई भी उल्टी बनेगी। तो ये दो सिलाइयाँ भी हमने वैसे ही सेम निकालनी है जैसे हमने तीसरी और चौथी निकाली। तो मैं ये भी निकाल लेती हूँ। तो देखिए हमारी छठी सिलाई भी मैंने उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर ली है। अब देखिए हमारी छः सिलाइयों में ये डिज़ाइन इस तरह से आ गया। दो सिलाइयों का हमारा ये डिज़ाइन है और चार सिलाइयाँ हमारी एक सीधी तरफ से सीधी, उल्टी तरफ से उल्टी, फिर सीधी तरफ से सीधी, उल्टी तरफ से उल्टी, चार सिलाइयाँ आ जाती हैं। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने वाइट कलर का धागा लगा के यहाँ पे देखिए पहला फंदा सीधा, जैसे मैंने पूरी रो आपको सीधी सॉरी पहली बताई थी, पहला फंदा सीधा बनाएँगे, वो भी वाइट कलर का, दूसरा भी वाइट कलर का बनाएँगे, इसको थोड़ा सा खींच लेंगे, धागा अपनी तरफ करके इसको स्लिप करके धागा पीछे करके इसको सीधा बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से हमारा डिज़ाइन आ जाएगा। इसी तरह से आपने करते जाना, धागा अपनी तरफ इसको स्लिप करेंगे, धागा पीछे करके इसको इस तरह से। तो छः छः सिलाइयों का डिज़ाइन है तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। और लास्ट में भी हमारा दो फंदे सीधे। तो देखिए उसी तरह से मैंने ये लाइन निकाल के दिखाई और देखिए बहुत ही प्यारा इन छः छः लाइनों को रिपीट करते जाएंगे तो डिज़ाइन बन के तैयार हो जाता है। तो बच्चों के प्रोजेक्ट में बनाइए, बड़ों के में बनाइए। वीडियो अच्छी लगी हो और वीडियो को समझाने का तरीका अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फ्रेंड्स। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.